हेलो फ्रेंड्स, आज है 20 अक्टूबर और आज हम कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ जनवरी से लेकर सितंबर तक के जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होंगे, बुक हो गया या फिर कोई पोर्टल हो गया, तो इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन होंगे तो सारे क्वेश्चन के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा बथुकम्मा फेस्टिवल, ये तेलंगाना में मनाया जाता है। इसे फ्लावर फेस्टिवल या या पुष्प फेस्टिवल भी कहा जाता है। इसमें क्या होता है, जो महिलाएँ होती हैं वो फूलों की रंगोली बनाती हैं और इसमें जो भोजन मिलता है उसे मलीदा भोजन कहा जाता है। और ये इसका रीज़न ये है कि दक्षिण भारत में जब उत्तर पूर्व जो मानसून का प्रवेश होता है तब इस फेस्टिवल को मनाया जाता है। अब कुछ अन्य प्रश्न भी देख लेते हैं। नॉर्थ ईस्ट की जो मानसूनी हवा है ये कोरोमंडल तट को प्रभावित करती है। साउथ वेस्ट का जो मानसूनी हवा है ये अल नीनो को प्रभावित करती है। अल नीनो जो है वो गर्म जलधारा है। बोनालू फेस्टिवल ये तेलंगाना में मनाया जाता है। सियांग उनिंग फेस्टिवल अरुणाचल प्रदेश में मनाया जाता है। पहला जो गज उत्सव है, जो प्रोजेक्ट एलिफेंट था उसका तीस साल पूरा हुआ है, जिससे पहला गज उत्सव असम का जो काजीरंगा नेशनल पार्क है यहाँ पर मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा अबाबिल मिसाइल, ये पाकिस्तान का बैलिस्टिक मिसाइल है, सरफेस टू सरफेस। इसकी जो रेंज है 140 किलोमीटर और हाल ही में पाकिस्तान ने इसका परीक्षण किया है। अब भारत के कुछ अन्य मिसाइल के बारे में देख लेते हैं। ब्रह्मोस्त्र, ये सुपर सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है और विश्व की पहले विश्व की सबसे फास्टेस्ट सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। अस्त्र एयर टू एयर मिसाइल है। नाग एंटी टैंक मिसाइल है। वरुणास्त्र एंटी टॉर्पीडो मिसाइल है, यानी हैवी वेट टॉर्पीडो है। अग्नि जो है ये इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है। इसकी जो रेंज है पाँच हज़ार किलोमीटर, यानी एक महाद्वीप से दूसरे महाद्वीप तक ये जा सकते हैं। और ये जो भी क्वेश्चन है सारे भारत के प्रमुख मिसाइल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ग्लोबल रिमोट वर्क इंडेक्स, इसमें फर्स्ट रैंक पे है डेनमार्क, अंतिम पर है अंगोला 108। भारत के 2023 में रैंक है 64 और 2022 में रैंक था 15 स्थान नीचे यानी 49 पे। अब कुछ अन्य प्रश्न देख लेते हैं। ग्लोबल क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स, जिसमें भारत की रैंक है ten. World tree city list, इसमें 2022 में भारत के जो मुंबई शहर है वो शामिल है। पांचवा जो प्रबंधन प्रभावशीलता मूल्यांकन की उत्कृष्ट श्रेणी में पहला स्थान है पेरियार टाइगर रिजर्व जो केरल में स्थित है। सेकेंड पे है सतपुड़ा टाइगर रिजर्व जो मध्य प्रदेश में स्थित है। 29 जो आर्थिक स्वतंत्र स्वतंत्रता सूचकांक है इसको जारी करता है द हेरिटेज फाउंडेशन और इसमें भारत की रैंक है 131।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ब्रह्मास्त्र। ब्रह्मास्त्र जो है इसका विस्तार हो रहा है और ये हमें पता चला था बिग बैंग थ्योरी, ये थ्योरी दिया था लेमेट्रे ने। अभी हाल ही में तारों का जो विशाल तारों का जो विशाल चम, चमकदार जो विस्फोट होता है उसे सुपरनोवा कहा जाता है। अभी हाल ही में बीटीएस जो बॉट है इसने पहली बार मानव के बिना सुपरनोवा विस्फोट की खोज की, जहां इसका नाम रखा गया है S N two thousand twenty three T Y K. और ये जो बी टी एस बॉट है इसका निर्माण किया है नॉर्थ वेस्टर्न यूनिवर्सिटी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अभी हाल ही में जो कृषि मंत्रालय है इसने 2022 से 2023 में कुल खाद्यान्न का जो उत्पादन है वो 3297 लाख टन बताया है। पिछली बार ये 141 लाख टन से अधिक है। चावल जो है सबसे अधिक है, one hundred one thousand three hundred fifty seven point five five lakh ton है। गेहूं जो है one thousand one hundred five point fifty four lakh ton है। वो जो मोटा अनाज है ये five hundred seventy three point one nine lakh ton है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अभी हाल ही में एनसीईआरटी जो है इसने पहला चंद्रयान वेब इसने अपना चंद्रयान वेब पोर्टल लॉन्च किया है, जहां जो चंद्रयान मिशन है इसके बारे में स्टूडेंट्स को जानकारी दिया जा सके। एनसीईआरटी की फुल फॉर्म है National Council for Education and Research Training. स्थापना हुआ था 1967 में और प्रेजेंट में हेड है दिनेश प्रसाद सिकलाने। अब कुछ अन्य ऐप या पोर्टल के बारे में देख लेते हैं। सरपंच जो संवाद मोबाइल ऐप है इसको असम ने शुरू किया है। सुप्रीम कोर्ट ने मोबाइल आधारित ई पास जो है उस सुस्वागतम पोर्टल को लॉन्च किया है। फास्टर जो पोर्टल हो गया, सुपेक्स पोर्टल हो गया, इसको भी सुप्रीम कोर्ट ने शुरू किया है। बुनियादी साक्षरता को बढ़ाने के उल्लास जो पोर्टल है इसको शुरू किया है आरबीआई ने। और जो भी लावारिस धन है बैंक में जमा है इसकी जानकारी देने के लिए। इस सारे जो ऐप है इसको एसएचजी जो महिलाएं हैं इनके उत्पाद को बेचने के लिए शुरू किया गया है। साक्षी जो पोर्टल है इसको शुरू किया है कृषि मंत्रालय ने। You win जो पोर्टल है ये गर्भावस्था महिलाओं और बच्चों के लिए शुरू किया है केंद्र सरकार ने। गृह मंत्री ने बीएसएफ के जवानों के लिए टिहरी ऐप को लॉन्च किया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अभी भारत के जो राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू जी, इन्होंने दो नए राज्यपाल की नियुक्ति की है। राज्यपाल की जो नियुक्ति है भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। पहले जो है रघुवर दास और दूसरे हैं इंद्रसेन रेड्डी। रघुवर जो दास हैं ये झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं और अभी ये ओडिशा के नए राज्यपाल बने हैं। इन्होंने रिप्लेस किया है गणेशी लाल को। सेकेंड है इंद्रसेन रेड्डी, ये तेलंगाना के हैं और ये त्रिपुरा के नए राज्यपाल बने बने हैं। इन्होंने रिप्लेस किया है सत्यदेव नारायण को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अभी केंद्र सरकार ने तेरह गीगावाट के नवीकरणीय ऊर्जा की शुरुआत किया है लद्दाख में, जहां 40 परसेंट जो फंड है वो केंद्र सरकार करने वाला है। इसका जो निर्माण है दो हज़ार उनतीस तीस तक हो जाएगा और जो नोडल एजेंसी है वो है पावर ग्रिड कॉरपोरेशन। अब कुछ अन्य प्रश्न देख लेते हैं। भारत का सबसे बड़ा जो नेशनल पार्क है वो हेमिस नेशनल पार्क है, लद्दाख में स्थित है और लद्दाख का जो राष्ट्रीय जानवर है वो है स्नो लियोपार्ड। 26 जनवरी 2020 में दमन और दमन दीव और दादर और नगर हवेली को एक यूटी बनाया गया। 31 अक्टूबर 2019 को लद्दाख और जम्मू कश्मीर को दो नया यूटी बनाया गया। पैंगोंग जो झील है ये लद्दाख में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, द रिवर्स स्विंग, इसके लेखक हैं अशोक टंडन और हाल ही में इसको लॉन्च किया है हरदीप पुरी ने, जो भारत के पेट्रोलियम मंत्री हैं। इसका उद्देश्य है कि भारत की गौ गौरव गाथा 2023 की महत्वपूर्ण पुस्तक के बारे में हम जान देख लेते हैं। फर्स्ट है हमारा अजय टू अजय योगीनाथ, इसके लेखक है शांतनु दास। सेकेंड है द गीता फॉर चिल्ड्रन, इसकी लेखिका है Rupa Pai. Through the broken glass, इसके लेखक है टी एन सेशन, ये इनकी आत्मकथा है। नेक्स्ट है एज द व्हील टर्न्स, इसके लेखक हैं रंजीत प्रताप। कारगिल एक यात्री की जुबानी, ये बुक है ऋषिक दास के। नेक्स्ट है हाउ पीएम डिसाइड, ये है नीरजा चौधरी की। नेक्स्ट है मॉनसून, ये अभय कुमार की पुस्तक है। नेक्स्ट है the life vision and song of Kabir, ये विपुल की पुस्तक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, पारुल पाउली, ये क्वांटम इंजन है और इसको विकसित किया है जर्मनी ने, जहां 25 परसेंट ये अधिक कुशलता यानी अन्य इंजन से ये 25 परसेंट अधिक कुशल है। इसमें लिथियम छः परमाणु गैस का प्रयोग किया गया है।